सुप्रभातम बच्चों, आज हम चौथी कक्षा के पाठ दस को करेंगे, जिसमें हमारा पेज नंबर थर्टी होगा। तो बच्चों ध्यान दीजिएगा, हमारे पाठ दस का नाम है एक बोना और लकड़हारा, ठीक है। और ये पुस्तक है हमारी भाषा अभ्यास। तो प्रश्न नंबर एक में ध्यान दीजिएगा, पाठ एक बोना और लकड़हारा में से कोई चार सर्वनाम शब्द छांट कर लिखने हैं, ठीक है। इस पाठ में से हमने कितने शब्द लिखने हैं? चार सर्वनाम शब्द, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर है, पहले यहाँ रिक्त स्थान में लिखना आपने मैं, फिर ख में लिखना वह, फिर थर्ड में लिखना है उसकी, और फोर्थ में लिखना है बच्चों वे। एक बार फिर से ध्यान दीजिएगा, मैं, वह, उसकी और वे। भर लिया सभी ने, मैं, वह, उसकी और वे। अब सेकंड है, सही शब्द चुनकर खाली स्थान भरिए। वह फर्स्ट होगा, वह मुँह से फूंक कर आग को तेज करता है। तो यहाँ पर क्या करना है, तेज को ठीक कर लेना आप लोगों ने, ठीक है। फिर है लकड़हारा, यह आएगा ठीक यहाँ पे, लकड़हारा रोज लकड़ियाँ काटता था, तो ये आ जाएगा इसमें, ठीक है बच्चों। फिर थर्ड है, हथेलियाँ मुँह के पास ले जाकर जोर से फूंक मारता है, यहाँ करना है जोर, ठीक है। आलू काफ़ी गर्म था, तो यहाँ पर काफ़ी, ठीक है बच्चों, इसको भर लेना आप लोगों ने। अब है नीचे दिए गए वाक्यों में मोटे काले शब्दों का चयन, शब्दों का वचन, एक वचन बहुवचन बताइए। ये वाक्य और ये हो गया वचन। आलू गरम थे, तो ये क्या आ जाएगा बच्चों, बहुवचन। वह लकड़ियाँ काटने जंगल जाता था, यह आ जाएगा आपका बहुवचन।
थर्ड है आपका लकड़हारे ने चूहा बनाया, चूल सॉरी लकड़हारे ने चूल्हा बनाया, तो इसमें आ जाएगा एक वचन। यहाँ बहुत सारी लकड़ियों की बात हो रही है तो यहाँ पर बहुवचन आ गया। आलू बहुत सारे थे तो गर्म थे तो उसकी में बहुत सारे की बात हो रही तो बहुवचन आ जाएगा। यहाँ लकड़हारे ने चूल्हा बनाया तो यहाँ एक लकड़हारे ने बनाया तो यहाँ पर आएगा बच्चों एक वचन। पेड़ झूमने लगे, पेड़ मीन्स कि बहुत सारे पेड़ झूमने लगे तो ये बहुवचन आ जाएगा। उसने चूल्हा बनाया तो ये आ जाएगा एक वचन। ठीक है बच्चों, तो आज की वीडियो में हम इतना ही करेंगे। शेष हमारा जो होगा उसको हम अगली वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए बच्चों धन्यवाद।